स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल Ayurveda Expert पर। दोस्तों, इस संसार में कुछ ही ऐसे दुर्लभ पौधे होते हैं जो देखने में अत्यंत सुंदर होने के साथ साथ ना केवल औषधि गुण के रूप में लाभकारी और वास्तु दोष का भी निवारण करने वाले होते हैं। ऐसा ही पौधा है सेलोसिया Cockscomb, जिसे हिंदी में मुर्गा कलगी या मखमली का पौधा भी कहते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इसी पौधे के औषधि गुणों और चमत्कारी फायदों की जानकारी देने जा रहा हूँ। दोस्तों, मखमली के पौधे पर सुंदर लाल और गुलाबी रंग के मखमल के समान फूल लगते हैं। इसकी सुंदरता के कारण घर के आंगन में और गृह वाटिकाओं में यह लगाया जाता है। इसका लैटिन नाम सेलोसिया क्रिस्टाटा है। हिंदी में इसको कोकन, लाल मुर्गा, मुर्केश, जटाधारी कहते हैं। संस्कृत में सिखिनी, रुद्रजटा, मराठी में मयूर शिखा और अंग्रेजी में cockscomb कहा जाता है। भारतीय भाषाओं में इस पौधे के कई भिन्न भिन्न नाम हैं जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। दोस्तों, मुख्यतः सेलोसिया पौधे की तीन प्रजातियां होती हैं, जिसमें पहला है सेलोसिया क्रिस्टाटा। इस पौधे का फूल मोर या मुर्गे की शिखा के समान दिखता है, इसलिए इसको मुर्गा कलगी भी कहते हैं। यह पौधा घर के अंदर और बाहर समान रूप से उगाया जा सकता है। इस पौधे का उपयोग प्रायः सजाने के लिए किया जाता है। इसके फूल आपके फूलदान में लगाए जा सकते हैं। इसका एक नाम वेलवेट फ्लावर भी है। दूसरा होता है सेलोसिया आर्जेंटिया। इसमें फूलों की किस्म पंखनुमा होती है, देख सकते हैं आप। तीसरा है एमरेंथस कॉर्डाटस। इस पौधे की सिरे पर गुथी हुई लंबी चुटिया के समान आकर्षक फूल आते हैं और इसी पौधे का उपयोग सब्जी बनाने के रूप में, साग के रूप में किया जाता है। इसकी पत्तियां और फूल सब्जी के रूप में प्रयुक्त होती हैं। इसका साग खाने से मन प्रसन्न होता है और यह डिप्रेशन को हटाता है। इसीलिए कहा जाता है कि इसके खाने से और घर में लगाने से खुशी मिलती है। दोस्तों, अजीब बात यह है कि मखमली का पौधा जब छोटा होता है तब इसके पत्तों पे लाल रंग के स्पॉट अधिक होते हैं, लेकिन जैसे जैसे यह पौधा बढ़ता जाता है लाल निशान कम हो जाते हैं और कभी-कभी पत्तियां बिल्कुल हरी रह जाती हैं। मखमली का पौधा एक सीजनल पौधा है। इसके बीज बरसात के महीनों जून जुलाई में बोए जाते हैं और सितंबर से लेकर दिसंबर तक इसमें फूल आने लगते हैं, जो कि मुर्गे की कलगी की तरह होते हैं। मार्च अप्रैल में यह पौधा सूख के नष्ट हो जाता है। इससे पहले इसके बीज जो कि इसके फूल के नीचे होते हैं उनको इकट्ठा कर लेना चाहिए। वीडियो में आप देख सकते हैं इसके बीज बहुत ही बारीक होते हैं और इनका रंग काला होता है और इसमें बहुत चमक होती है।
दोस्तों, मखमली का पौधा बहुत ही लाभकारी है। यह ना केवल डेकोरेटिव पौधा है, इसके अलावा यह वास्तु दोष निवारण का भी कार्य करता है। इसको घर में लगाने से सकारात्मक ऊर्जा घर में आती है और नकारात्मक ऊर्जा घर से बाहर चली जाती है। इसको हमेशा घर के मुख्य द्वार के दाईं तरफ लगाएं, इससे आपके घर में सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। ऐसा माना जाता है इसके लगाने से पित्त दोष का निवारण होता है और यह एक दुष्ट आत्मा नाशक पौधा है, यानी इसके घर में लगाने से बुरी आत्माओं का प्रवेश रुक जाता है। औषधि के रूप में आयुर्वेद में इसका बहुतायत से प्रयोग होता है। नक्सीर में इसके पत्तों का रस तीन से चार बूंद लेकर समभाग जल मिलाकर नाक में डालने से नक्सीर बंद हो जाती है। गर्मियों में होने वाले सरदर्द में माथे में इसके पत्तियों का रस लगाने से फ़ायदा मिलता है। इसके पौधे के पंचांग को अर्जुन छाल में मिलाकर उसका काढ़ा पीने से हृदय रोगों में बहुत ही लाभ मिलता है। इसके अलावा मुर्गा कलगी पंचांग में समभाग मकोए का पंचांग और पुनर्नवा मूल मिलाकर पीने से लिवर सिरोसिस और फैटी लिवर जैसे रोगों में अत्यंत लाभ मिलता है। इसके अलावा यह पथरी के लिए एक रामबाण इलाज है। मखमली के पाँच से दस ग्राम बीज के चूर्ण को पानी के साथ सुबह शाम लेने से किडनी की पथरी टूटकर निकल जाती है। इसके अलावा खांसी में भी मखमली के बीज चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर लेने से अत्यंत ही आराम मिलता है। मखमली के बीजों का काढ़ा बनाकर 10 से 15 एम एल मात्रा में पीने से सभी प्रकार के मूत्रकच्छ, डायरिया, डिसेंट्री आदि रोग ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, यह थी जानकारी मखमली के पौधे के बारे में। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।